हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर एट करेंगे, जो कि क्लास सेवेंथ की है और विषय है गणित। ये वर्कशीट 20 अक्टूबर 2020 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, त्रिभुज और उसके गुण। मैं कौन हूँ? मैं होता हूँ प्राय झोपड़ी की छत में। देखो ये दिखाई देना ना आपको, झोपड़ी की छत में पुलों को सहारा देता हुआ, ये देखो पुलों को सहारा देता हुआ, माँ के सैंडविच में, अरे वाह, माँ के सैंडविच में, मिस्र के पिरामिड्स, ये देखिए मिस्र के पिरामिड्स, राजा के क्राउन में, ये देखिए राजा के क्राउन में आपको दिख रहा है बेटा, देखिए। तो मैं कौन हूँ बेटा? मैं हूँ त्रिभुज। वेरी गुड, ठीक है। अब देखते हैं आगे क्या दिया गया है। तीन असंख्य रेखीय बिंदुओं जो एक कागज, एक ही कागज पर न हो, ए बी सी को एक कागज पर बनाए और उन्हें जोड़े, आपको कौन सी मान, कौन सी आकृति मिलेगी? मान लो कि मैंने ए बी और सी तीन बिंदु बनाए और इनको जोड़ दिया, तो ये कौन, ये जो आकृति बनी है ये क्या कहलाती है बेटा? त्रिभुज। ये क्या कहलाती है? त्रिभुज। यह तीन रेखाखंडों से बनी आकृति है। जो त्रिभुज है वो तीन रेखाओं से मिलकर बनी होती है। देखो एक रेखा, दूसरी रेखा और तीसरी रेखा, तीन रेखाओं से मिलकर आकृति को हम क्या कहते हैं? त्रिभुज कहते हैं। जैसे कि चित्र में देखिए, हम देखते हैं चित्र में, देखो यहाँ पे दिया है ए बी और सी, तो देखिए तीन कौन सी हो जाएंगी रेखा? ए बी, बी सी और सी ए, ये तीन रेखाएं हो गई। और इनके शीर्ष देखिए पॉइंट्स कौन से हैं? ए बी एंड सी। और कोण देखिए कौन से हैं? कोण ए, कोण बी, कोण सी। ठीक है, इसे हम ऐसे भी लिख सकते हैं। देखो बेटा बी बी ए सी, जो जिसपे हम कोण एंगल दिखाना है हमें, उसे हम हमेशा बीच में रखते हैं। तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं? देखो बी ए सी, तो इसमें एंगल क्या हो जाएगा? इसमें एंगल हो जाएगा ए। ठीक है, इसी तरह हम लिख सकते हैं सी ए बी, तो इस सी हम क्या लिख सकते हैं? सी ए बी। हमने लिखा था बी ए सी, अब हम लिख रहे हैं सी, कलर चेंज करती हूँ, अब हम लिखेंगे सी ए बी। इसी तरह बी ए बी सी, ठीक है, और इसी तरह बी सी ए। देखो मैंने थोड़ा थोड़ा आपको दिखाने की कोशिश की है, तो यहाँ से हम ध्यान से समझते हैं। देखो एंगल ए, एंगल ए को हम कैसे लिख सकते हैं? या तो हम लिख सकते हैं एंगल ए, या लिखेंगे बी ए सी। ठीक है, इसी तरह या अब लेते हैं एंगल बी, बी को हम कैसे लिखेंगे? एंगल बी, या लिखेंगे हम कोण ए बी सी, इस तरह से। इसी तरह सी को हम लिख देंगे सी, या लिखेंगे बी सी ए। ठीक है, उसी को मैंने थोड़ा लार्ज करके दिखाया है। अब देखते हैं नेक्स्ट, माध्यिका एक ऐसा रेखाखंड जो शीर्ष व उसके सम्मुख भुजा के मध्य बिंदु को जोड़ता है। देखिए ये है शीर्ष हमारा और ये इसकी मध्य बिंदु है, इसे हम क्या कहते हैं? माध्यिका। जैसे कि ए डी हो गया, यहाँ पे देखो ये शीर्ष है और ये क्या हो गया? ई, तो बी ई हो गया। और इसी तरह सी, देखो सी से यहाँ पे सामने वाली रेखा पर जा रहा है एफ, तो सी एफ, ये ए बी सी की माध्यिका है। ठीक है बेटा, समझ में आया। जैसे कि हम ये त्रिभुज बनाते हैं कोई, उसमें देखो क्या होगा, ये त्रिभुज है तो चाहे उसकी ये वाली रेखा हो, चाहे उसकी ये वाली रेखा, या चाहे उसकी ये वाली रेखा, बस क्या होना चाहिए कि एकदम मध्य बिंदु पर, सामने वाली भुजा के मध्य बिंदु पर जाना चाहिए। अब देखिए आगे क्या दिया, शीर्ष लंब, त्रिभुज के एक शीर्ष से उसके सम्मुख भुजा पर खींचा गया लंब रेखाखंड। जैसे कि ये त्रिभुज है और इसके एक रेखा से, जरूरी नहीं है कि बीच से क्या खींचा गया और 90 डिग्री का कोण बनाया गया हो, तो उससे हम क्या कहते हैं? शीर्ष लंब। ठीक है, त्रिभुज किसी भी शेप का हो सकता है, मतलब तीन भुजाएं होनी चाहिए, कैसा भी हो, बट क्या होना चाहिए, जो कोण बन रहा है वो क्या होना चाहिए, हमेशा 90 डिग्री का। तो इसको हम क्या कहते हैं? शीर्ष लंब। अब देखिए आगे क्या दिया गया बेटा, किसी त्रिभुज का बाह्य कोण किसी एक भुजा के एक ओर बढ़ाने पर बनता है। एक त्रिभुज पी क्यू आर बनाइए, तो हम बनाते हैं बेटा साथ साथ में, यहाँ पर देखो हम यहाँ पे बनाने की कोशिश करते हैं। ये हमने लिया पी क्यू आर और एक भुजा क्यू आर को, ये है क्यू हमारी और ये है आर, ठीक है। इसको आगे एस तक बढ़ा देते हैं हम, इसे आगे एस तक हमने बढ़ा दिया। वो यही कह रहे हैं ना कि पी क्यू आर एक त्रिभुज बनाइए, उसमें क्यू आर को आगे एस तक बढ़ा दीजिए। अब आर पर बना कोण पी, मैं कलर चेंज कर लेती हूँ, पी आर और एस बाह्य कोण है, जो ये कोण बनेगा इसे हम क्या कहेंगे? बाह्य कोण। इसको क्या कहा जाएगा बेटा? बाह्य कोण। बाह्य कोण पी आर एस का आसन कोण बताओ। अब इसका आसन कोण देखो, आसन कोण मतलब कि सटा हुआ कोण, तो जो ये कोण होगा बेटा इसे हम कहेंगे आसन कोण। जो ये कोण है ये P R P R S का आसन कोण हो जाएगा, ठीक है। अब काट कर या अक्ष स्ट्रेस लेकर पी तथा क्यू सम्मुख अंतः कोण को संलग्न कर आर को ढकिए। अब देखिए बेटा यहाँ पे एक चीज समझा देती हूँ, जो आर है ना, जो हमारा बाह्य कोण है, ये हमारा क्या है? बाह्य कोण। ये कोण कौन सा है? बाह्य कोण। बाह्य कोण का मान जो अंतः कोण है पी और क्यू इस कोण के बराबर होता है। अभी हम क्वेश्चन करेंगे तो उसमें हम इसे अच्छे से समझेंगे। तो जो बाह्य कोण है उसकी वैल्यू किसके बराबर होती है? पी और एस के बराबर, ठीक है स्टूडेंट। अब हम ये देखो यहाँ पे दिया भी है, जब क्वेश्चन करेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। तो आइए अब हम क्वेश्चन करते हैं बेटा। देखिए क्या दिया गया, क्वेश्चन फर्स्ट देखते हैं। त्रिभुज पी क्यू आर में भुजा क्यू आर तथा का मध्य बिंदु दी है। ये हमें डायग्राम दिया गया है बेटा, जिसके अंदर हमें क्या बताया गया है, त्रिभुज दिया गया है पी क्यू और आर, ठीक है। इसका मध्य बिंदु क्या है, में भुजा क्यू आर का मध्य बिंदु है, डी ए इसका मध्य बिंदु है, ठीक है। तो पी एम, पी एम क्या है बेटा, देखो 90 डिग्री का कोण होता है तो हम क्या कहते हैं उसको, लंब, उसको क्या कहते हैं हम, लंब, शीर्ष लंब कह दो या लंब कह दो, एक ही बात है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पी डी, पी और डी, ये क्या है बेटा, माध्यिका। अभी हमने पढ़ा था कि बीच में जब बीचों बीच काटता है उसने मध्य बिंदु भी बोला है, तो इसको हम क्या लिखेंगे, माध्यिका, ठीक है। नेक्स्ट का आंसर क्या हो गया हमारा, माध्यिका। अब नेक्स्ट क्या कहता है, देखो क्यू एम, क्यू एम और एम आर, एम आर क्या इक्वल है, देखो ये, ये और ये क्या इक्वल है, तो इसमें आ जाएगा नहीं, ये इक्वल नहीं है। अब देखिए क्या कह रहा है, पी एम और आर, पी एम और आर, इसका वैल्यू बतानी है, तो इसकी वैल्यू कितनी है बेटा, 90 डिग्री, क्योंकि लंब है ना, हमने पढ़ा था कि जो लंब होता है, लंब 90 डिग्री का कोण बनेगा, तभी तो हमने उसको लंब कहा था। तो पी एम आर की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ पे, 90 डिग्री, ठीक है स्टूडेंट। बेटा ये चार क्वेश्चन करिए, इसका सेकंड क्वेश्चन करवा रही हूँ, तो ये हमें हटाना पड़ेगा, ठीक है। अब मैं नेक्स्ट कर रही हूँ क्वेश्चन नंबर 2। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर 2, क्यू पी और आर, ठीक है, क्यू पी आर की सम्मुख भुजा बताइए। तो हमें सम्मुख भुजा क्या हो जाएगी बेटा, क्यू और आर, हमें सन्मुख भुजा बतानी है ना। देखो क्यू पी और आर की सम्मुख भुजा क्या हो जाएगी, क्यू आर। तो सेकंड क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, क्यू आर, ठीक है। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा, हाँ ये पहले हम क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। निम्न में अज्ञात अंतःकोण z की z का मान निकालना है, हमें क्या करनी है, z की वैल्यू निकालनी है। तो आइए करते हैं बेटा, देखिए z की वैल्यू तो देखते हैं हम, z की वैल्यू क्या होगी बेटा। देखो एंगल z इक्वल किसके होगा, एंगल z प्लस एंगल 50, ठीक है। ये हमने भी पढ़ा था कि जो इसके बराबर होगा बाह्य कोण के बराबर, किसके बराबर होगा, ये किसके बराबर होगा बेटा, 115 के। क्यों? क्योंकि ये क्या है, बाह्य कोण, यहाँ पे लिख दीजिएगा बाह्य कोण, ठीक है बेटा, ये यहाँ पे आपको लिखना होगा, यहाँ पे बाह्य कोण। अब एंगल z किसके बराबर हो जाएगा बेटा, देखो 150 माइनस 50, समझ में आ रहा है बेटा। तो एंगल z की वैल्यू कितनी हो जाएगी, पैंसठ डिग्री। कितना हो जाएगा, पैंसठ डिग्री। देखो समझ में आया आपको, एक चीज़ समझ में आनी चाहिए, मान लो ये z है, ये x है, तो क्या होगा, z प्लस x इक्वल किसकी हो जाएगी, अगर इसको हम p मानते हैं तो एंगल p के। क्यों? क्योंकि ये क्या है, ये देखिए यहाँ पे z कर देना बेटा, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बाह्य कोण है, बाह्य कोण की वैल्यू जो होती है वो अंतः कोण के बराबर होती है। मैंने अभी आपको बताया था इस बारे में कि जो ये अंतः कोण है, ये दोनों जो कोण है, यहाँ पे जो दोनों कोण दिए गए हैं, ये वाला कोण और ये वाला कोण, इन दोनों की वैल्यू, इन दोनों को जोड़कर जो आंसर आएगा वो क्या होगा, हमारा बाह्य कोण। तो ठीक है, तो हम लिखेंगे एंगल जेड प्लस कोण 50 हमें दिया गया है, ये रहा 50, किसके बराबर होगा 115 के, क्योंकि ये बाह्य कोण है, यहाँ पे आप लिख दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अब z की वैल्यू निकालें तो ये यहाँ चला जाएगा और माइनस में हो जाएगा, तो 115 में से जब 50 घटाएंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, पैंसठ, ठीक है। तो ये हमारा सेकंड क्वेश्चन होगा। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या दिया गया हमें, पहले देखते हैं क्वेश्चन। निम्न आकृति में अज्ञात बाह्य कोण, हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो सेम बेटा वही है आंसर यहाँ पे। देखिए हमें x की वैल्यू निकालनी है, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी बेटा, हम करते हैं x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x इक्वल किसके हो जाएगा, बाह्य कोण किसके बराबर होता है, दोनों अंतः कोणों के बराबर। तो यहाँ पे लिखिए बाह्य कोण, यहाँ पे हम लिखेंगे बाह्य कोण, ठीक है। हमने यहाँ पे लिखा बाह्य कोण x इक्वल किसके होगा, एंगल 50 प्लस एंगल 70, ठीक है। तो एंगल x की वैल्यू कितनी हो जाएगी बेटा, बताइए, बताइए कितनी होगी, कितना करेंगे बेटा, एंगल 120, ठीक है। तो हमारे x की वैल्यू कितनी निकल जाएगी, 120। तो एंगल कितना होगा इसका, x का कितनी वैल्यू हो जाएगी, 120, ठीक है बेटा। समझ में आया? बस ये बात समझ लीजिए कि जो ये बाह्य कोण है इसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, इन दोनों एंगल के जोड़ने से, जो अंत है इनको अंतः कोण बोलेंगे, इन अंतः कोणों के योग के बराबर, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया बच्चे, थोड़ा सा ध्यान से करना होगा, थोड़ी प्रैक्टिस कीजिए, एनसीईआरटी लेके बैठिए आप अपनी ना। अब हम करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए क्या दिया गया, अपने दैनिक जीवन में दिखने वाले पांच त्रिभुजाकार वस्तुओं के नाम लिखिए। तो बेटा कोई भी जैसे लिख दीजिए टॉफी, है ना, कई बार टॉफी त्रिभुज कलर त्रिभुज त्रिभुजाकार होती है। इसके अलावा पिज़्ज़ा, पिज़्ज़ा का जो एक पीस होता है, है ना, पिज़्ज़ा का वन पीस जब आप स्लाइस खाते हो वो कैसा होता है, त्रिभुजाकार होता है। सैंडविच कैसा होता है, त्रिभुजाकार होता है, है ना, ठीक है। इसके अलावा और कुछ सोचिए जो त्रिभुजाकार होते हैं। सीनरी, कई बार घरों में सीनरी लगी होती है, वो कैसी होती है बेटा, त्रिभुजाकार होती है ना। घड़ी कईयों की त्रिभुजाकार होती है, है ना, चाहे दीवार पे लगाने वाली घड़ी हो, चाहे शोपीस पे लगाने वाली घड़ी हो, वो भी कई बार त्रिभुजाकार होती है। इसके अलावा घर में बहुत सारा सामान बेटा त्रिभुजाकार होता है, तो आप और सोचिए इसके अंदर और, और लिखने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है स्टूडेंट। तो बेटा आज की आपकी जो वर्कशीट है वो कंप्लीट होती है। अपनी वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.